Hello guys and welcome back to my channel. मैं हूं Surbhi, Indian girl in Europe. आज फिर से एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आई हूं। लास्ट जो वीडियो था Luxembourg का, जो कि आपने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया कि जॉब्स कितनी रिक्वायरमेंट है, काफ़ी ज़्यादा लेबर शॉर्टेज चल रही है वहाँ पर, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको कुछ टॉप पॉइंट्स बताऊं कि क्यों आपको Luxembourg मूव करना चाहिए। वीडियो में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग पॉइंट्स होंगे जो मैंने खुद से एक्सपीरियंस करे, वो सारी चीज़ें जो है वो हम इस वीडियो में बात करेंगे। और हाँ, लास्ट तक वीडियो देखना क्योंकि काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको हेल्प करेगी अगर आप मूव करना चाहते हैं Luxembourg में, तो ये वीडियो जो है वो पूरा का पूरा देखना। और हाँ, लाइक करे बिना मत जाना और सब्सक्राइब करे बिना। तो बिना कुछ टाइम वेस्ट करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है जब हम इंडिया से दूसरी कंट्री में मूव करते हैं। Because Luxembourg जो है वो यूरोप का पार्ट है, तो ऑफ कोर्स ये सुंदर तो है ही है, काफ़ी ज़्यादा जो है वो सेफ़ है। इसके अलावा एक ऐसा पॉइंट है जिसकी वजह से सारे इंडियंस जो है वो यहाँ पर मूव करना चाहते हैं या फॉरेनर्स मूव करना चाहते हैं, वो quality of life. Quality of life Luxembourg की जो है वन ऑफ द बेस्ट है। क्यों है ये मैं आपको बताती हूँ। ये रीज़न ये है कि Luxembourg में जो है वो काफ़ी रिच लोग रहते हैं, सैलरीज भी जो है वो काफ़ी अच्छी होती है, प्लस एनवायरनमेंट जो है वो भी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही शुद्ध है, बहुत ही बेहतरीन है। तो इसी की वजह से जो क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए ये जो कंट्री है Luxembourg, इसे हाईएस्ट रेट करते हैं, one of the best rate करते हैं। और वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है on a daily basis, like daily की लाइफ में आपकी लाइफ कैसी है। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है अगर आपको मूव करना है Luxembourg का। एंड मैं आपको श्योरिटी देती हूँ विद इन यूरोपियन कंट्री में भी Luxembourg की one of the best quality life है। सेकंड पॉइंट है वर्क लाइफ बैलेंस। आज संडे है और आपको दिख रहा होगा यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं वो रिलैक्स कर रहे हैं, घूम फिर रहे हैं। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो आपके वर्किंग आवर्स होते हैं, चाहे वो 40 घंटे पर वीक हो, 20 आवर्स पर वीक हो, या पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो तो 12 आवर्स पर वीक हो, कितना भी हो आपको अपने वर्किंग आवर्स के हिसाब से काम करना पड़ता है। यहाँ पर एक्स्ट्रा वर्किंग आवर्स का जो है वो कॉन्सेप्ट ही नहीं है। इसका ये मतलब है कि अगर सैटरडे संडे है तो आप बहुत ज़्यादा इंजॉय कर सकते हो, शाम का वक्त इंजॉय कर सकते हो, और आपका जो भी वर्किंग आवर्स है उसके बाद जो है आप अपनी लाइफ जो है अपने हिसाब से रह सकते हो। ये जो है ये इंडिया में थोड़ा सा डिफरेंट है, बट Luxembourg में जो है ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। और उसके अलावा यहाँ पर जॉब सिक्योरिटी भी जो है वो काफ़ी अच्छी है। तो वर्क लाइफ बैलेंस के साथ साथ अगर जॉब सिक्योरिटी कॉम्बिनेशन हो जाए तो ये one of the best combination है इंडियंस के लिए। तो ये भी सेकंड पॉइंट मुझे काफ़ी अच्छा लगा अगर आपको मूव करना है Luxembourg. नेक्स्ट पॉइंट है ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन जो है वो अगर काफ़ी अच्छा हो किसी भी कंट्री का तो वो आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा ईजी बना देता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी बना देता है।
चाहे फिर आपको ऑफिस जाना हो या अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो उस काम के लिए जाना पड़े, या फिर अगर आपको आसपास की किसी कंट्री में घूमने जाना पड़े, जैसे कि Luxembourg की नेबरिंग कंट्री है Germany, फ्रांस एंड बेल्जियम, और भी स्विट्ज़रलैंड भी जो है वो ज़्यादा दूर नहीं है, पास में ही है। तो इन सब के लिए ट्रांसपोर्टेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सबसे अच्छी और इंटरेस्टिंग बात यह है कि Luxembourg का ट्रांसपोर्टेशन जो है वो फ्री है, सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं जो लोग वहाँ पर रहते हैं, बल्कि उन लोगों के लिए भी जो वहाँ पर घूमने के लिए जाते हैं या ट्रैवलर्स हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। तो वहाँ पर बिल्कुल फ्री में आप जो है वो घूम सकते हैं। इसके अलावा हर जगह की कनेक्टिविटी है विद इन जो है कंट्री, और अगर आपको आसपास की किसी कंट्री में जाना है, जैसा कि मैंने आपको मेंशन किया, Germany हो गया, फ्रांस हो गया, बेल्जियम हो गया, इन that case अगर आपको स्विट्ज़रलैंड जाना है उसकी भी कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है। तो ये काफ़ी अच्छा पॉइंट है और इंटरेस्टिंग है। आपको इंटरेस्टिंग लगा तो वो भी ज़रूर कमेंट करना। ये वाला पॉइंट मेरे लिए सबसे इंटरेस्टिंग है जितने भी मैंने आपको बताया, और मेरे लिए बहुत ज़्यादा हाई रेट करता है, वो है हाई सैलरीज। जब आप किसी भी कंट्री में मूव करते हो तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप अच्छा अर्न करो। तो ये जो कंट्री है Luxembourg, इसकी सैलरीज जो है वो काफ़ी ज़्यादा है विद इन यूरोपियन कंट्री की बात करें या फिर दूसरी कंट्रीज़ की बात करें जिसमें इंडियंस या फॉरेनर्स जो हैं वो मूव करते हैं because of salary. तो यहाँ पर जो एवरेज नेट सैलरी है, मतलब इन हैंड सैलरी है, वो 2000 यूरोज है, अराउंड 1,80,000 के लगभग, जो कि काफ़ी ज़्यादा है अगर मैं दूसरी यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करूँ, जैसे Germany हो गई, उसकी भी एवरेज सैलरी से काफ़ी कम है। तो हर कोई 2000 यूरो कमा ही रहा है Luxembourg में। इसके अलावा अगर आप वेरी स्पेसिफिक और हाई स्किल लेबर में हैं तो उसमें आप काफ़ी ज़्यादा अर्न कर सकते हैं। यहाँ पर 1 करोड़ से भी ज़्यादा की सैलरी जो है वो लोगों को ऑफर होती है। और मैंने तो ये भी सुना है कि यहाँ पर लोग 21 लैक्स तक कमा रहे हैं जो इंडियंस मूव कर रहे हैं। एक बहुत अच्छी बात ये भी है कि 70% से भी ज़्यादा जो है वो लेबर जो है वो बाहर के लोग हैं, तो इंग्लिश भी ज़्यादा से ज़्यादा बोली जाती है, जबकि ऑफिशियल लैंग्वेज तो लग्जमबर्गिश, फ्रेंच और जर्मन है, पर फिर भी इंग्लिश काफ़ी ज़्यादा बोली जाती है क्योंकि फॉरेनर्स की जो परसेंटेज है, जो काम करने वाली परसेंटेज है वो काफ़ी ज़्यादा है, that is 70%। तो हाई सैलरी जो है, अगर आप एक पॉइंट देख रहे हैं, आपको अच्छा कमाना है, वो चाहे किसी भी फील्ड में हो और स्पेसिफिक फील्ड में, तो आप बहुत ज़्यादा अर्न कर सकते हैं। तो ये कंट्री जो है वो आपके लिए है। कैसे जॉब्स अप्लाई करना है, कहाँ पर जॉब अप्लाई करना है, कौन सा पोर्टल सिर्फ आपके लिए डिज़ाइन किया गया है, उसका पूरा वीडियो जो है वो मैंने बनाया था, जिस पे काफ़ी ज़्यादा आपको पसंद आया, तो वो वीडियो ज़रूर देखना। प्लस मैं मेंशन भी कर दूंगी डिस्क्रिप्शन पे कि कहाँ पर आप जॉब अप्लाई कर सकते हो और आपको हाई सैलरी मिल सकती है। प्लस ये पॉइंट मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जबकि मैं Germany में रहती हूँ, मैं भी ये सोचती हूँ कि कभी ना कभी मैं भी Luxembourg में मूव करूँगी क्योंकि सैलरीज काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं यहाँ पर। और हाँ, एक बात मैं बताना भूल गई कि यहाँ पर काफ़ी सारे रिच लोग रहते हैं, बिलेनियर्स रहते हैं, उसका लाइक हाई सैलरी है, उसका इम्पैक्ट आपको देखने मिलता ही है। तो तो अगर हम विद इन यूरोपियन यूनियन की बात करें, पूरे यूरोपियन यूनियन को भी काउंट करें, उससे ज़्यादा बिलेनियर सिर्फ Luxembourg में रहते हैं। और Luxembourg की जो जनसंख्या है वो 6.5 लैक्स है, उसी में इतने सारे बिलियनियर्स हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लाइफ होगी, रिच लाइफ होगी then other countries, European countries से। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है वो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है अगर मैं किसी भी कंट्री में मूव करूं, वो है कि ट्रैवल या आसपास आप कहाँ घूम सकते हो, आपके आसपास का एनवायरनमेंट कैसा है, वेदर कैसा है और कौन-कौन सी कंट्री है। तो मैं आपको ये बता देती हूँ, Luxembourg जो है वो यूरोप में सिचुएटेड है। इसकी जो नेबर कंट्रीज़ है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि Germany, फ्रांस और बेल्जियम है। इसके अलावा स्विट्ज़रलैंड हो गया और जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं जो काफ़ी ज़्यादा सुंदर हैं जैसे नॉर्वे हो गया, ये सब। तो जो आपका वीज़ा होगा उसी में जो है वो आप घूम सकते हैं, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आप जो है वो अगर जॉब कर रहे हैं वहाँ पर या फिर स्टूडेंट वीज़ा पे आए हैं, स्टडी कर रहे हैं, तो आप पूरे यूरोप पे घूम सकते हैं। आपको कोई रोका टोकी नहीं होगी क्योंकि शेंगेन कंट्रीज़ जो भी है लिस्ट में काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं, उसमें आप सारी कंट्रीज़ में घूम सकते हो विदाउट वीज़ा, फ्रीली जो है वो घूम सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा पॉइंट है अगर आप मूव करते हैं, क्योंकि आप ऑफ कोर्स आपका वर्क लाइफ बैलेंस तो है ही है, आपको छुट्टियां भी काफ़ी सारी मिलेगी, तो वो आप इंजॉय कर सकते हो यूरोप घूम के, जैसा कि हम भी करते हैं। क्योंकि Germany में भी ये काफ़ी अच्छा पॉइंट है कि हम यूरोप के बिल्कुल मिडिल ऑफ मिडिल में सिचुएटेड है और हम सारा यूरोप घूम सकते हैं अगर हम यहाँ काम करते हैं तो। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है फ्री एजुकेशन से रिलेटेड। अगर आप Luxembourg में रहते हैं, जॉब करते हैं और बाद में अपनी फैमिली स्टार्ट करते हैं, तो आपके बच्चे अगर वहाँ पर पढ़ेंगे तो यहाँ पर स्टडीज़ पब्लिक यूनिवर्सिटी में जो है वो फ्री है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है कि जो स्टडीज़ है वो फ्री है। इवन अगर आप स्कूल में जाते हैं तो वो भी फ्री होता है यहाँ पर, तो काफ़ी अच्छा है क्योंकि उसमें भी आपको कोई पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा। तो ये था लास्ट पॉइंट जो कि भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि अगर आपको फ्री एजुकेशन मिलती है, और ये बात सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं जो Luxembourg में रहते, तो इवन फॉरेनर्स हैं या फिर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए भी एजुकेशन जो है पब्लिक यूनिवर्सिटी में वो फ्री है। उसके ऊपर भी एक वीडियो डिटेल में है जो आप देख सकते हैं। बाकी ये था लास्ट पॉइंट। ये काफ़ी सारा इंटरेस्टिंग पॉइंट्स मैंने आपको बताया। आपको कौन सा सबसे अच्छा लगा कमेंट करना, and do not forget to like, subscribe and share this video. और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में ज़रूर कुछ ना कुछ अच्छा सा मैसेज या कमेंट छोड़ना जो कि हम लोग रीड करेंगे। और मिलते हैं हम नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। अगर कोई टॉपिक आपके इंटरेस्ट का हो जो आपको जानना है वो भी आप मेंशन कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। And thank you for watching this video, और मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.